Hello friends and dear students, आज हम कक्षा 11 Geography के Chapter 6 भू आकृतिक प्रक्रियाएं के कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न उत्तरों के बारे में जानेंगे जो परीक्षा में बार बार पूछे जाते हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देखते हैं इंपॉर्टेंट और उपयोगी प्रश्न उत्तर। प्रश्नों को अच्छी तरह समझने के लिए पूरी वीडियो को ध्यान से देखें और समझें। मैं आपके उज्जवल भविष्य की कामना करता हूं। तो आइए पहले प्रश्न देखते हैं हम कि कौन सा बल भू आकृतिक प्रक्रियाओं में सहायता करता है। तो यहाँ पर ऑप्शन दिए हैं अंतर्जात बल या बहिर्जात बल या दोनों। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, दोनों बल भू आकृतिक प्रक्रियाओं में सहायता करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अपक्षय किसके लिए महत्वपूर्ण प्रक्रिया है? बादलों के निर्माण के लिए, मिट्टी का गठन के लिए, पानी का गठन या उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर है मिट्टी का गठन यानी मृदा निर्माण के लिए महत्वपूर्ण है। तो इसका सही ऑप्शन है वो ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा अपक्षय का एक रूप है? यहाँ पर ऑप्शन दिया है भौतिक, फिजिकल, केमिकल और जैविक, बायो, मतलब भौतिक, रासायनिक और जैविक। तो इसका उत्तर होगा तीनों, ऑप्शन डी, तीनों ही सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भू आकृतिक एजेंट यानी भू आकृतिक कारक किसे कहा जाता है? भूजल, ग्लेशियर और लहरें या सभी। तो भू आकृतिक जो कारक हैं वो सभी के द्वारा होता है। तो आपका ऑप्शन है डी, ये सभी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा जलयोजन प्रक्रिया से प्रभावित होता है? ग्रेनाइट, मिट्टी, कार्टज या लवण। तो आपका ऑप्शन डी लवण ठीक है, सही है। आपकी सुविधा के लिए और छात्रों की रिक्वेस्ट के आधार पर मैंने यहाँ पर दोनों मीडियम हिंदी और इंग्लिश में प्रश्नों को समझाने का प्रयास किया है। इंग्लिश वाले बच्चे इंग्लिश मीडियम में देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अंतर्जात बलों का उदाहरण है? तो आपका इनमें से सही जो जवाब है वह है ऑप्शन बी, ज्वालामुखी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानी को अपने अंदर से गुजरने देने की चट्टानों की क्षमता को क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए सही है, संरंध्रता कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भू आकृतिक प्रक्रियाओं का अर्थ स्पष्ट कीजिए। Explain the meaning of geomo geomorphic process. तो इसका उत्तर है कि धरातल के पदार्थों पर अंतर्जनित यानी आंतरिक और बहिर्जनित बलों द्वारा भौतिक दबाव व रासायनिक क्रियाओं के कारण भूतल सरफेस में जो परिवर्तन करने वाली क्रियाएं हैं, एक्टिविटी हैं, उन्हें भू आकृतिक क्रियाएं कहते हैं या कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मृदा क्या है? What is soil, या मृदा किसे कहते हैं, मृदा से आप क्या समझते हैं? तो मृदा धरातल पर जो मृदा है, जो धरातल सरफेस है, उसमें प्राकृतिक तत्वों का समूह है जिसमें जीवित पदार्थ तथा पौधों को पोषित करने की क्षमता होती है। Soil is a group of natural elements of the surface which has the ability of nourishes living matter and plants. Next question है कि पेडालॉजी विज्ञान किससे संबंधित है? तो पेडालॉजी विज्ञान मृदा विज्ञान से संबंधित है। किससे है? मृदा विज्ञान से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भू आकृति कारक क्या है या किसे कहते हैं? तो भू आकृति कारक के तत्व जो धरातल के पदार्थों का अधिग्रहण तथा परिवहन करने में सक्षम है, जैसे हिम, हिम का मतलब बर्फ, जल, वायु आदि, इन्हें भू आकृति कारक कहते हैं। तो the elements of nature which are able to acquire and transport the materials of the surface like snow, water, air इत्यादि are called geomorphic factors. Next question है कि बहिर्जनिक प्रक्रियाएं अपनी ऊर्जा कहाँ से प्राप्त करती हैं? तो बहिर्जनिक प्रक्रियाएं अपनी ऊर्जा सूर्य द्वारा निर्धारित वायुमंडलीय ऊर्जा एवं धरातल की ढाल प्रवणता से प्राप्त करती है। इसका मतलब सीधा सीधा है, कहाँ से प्राप्त करती है? सूर्य द्वारा प्राप्त करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मृदा निर्माण की एक महत्वपूर्ण प्रक्रिया क्या है, स्पष्ट कीजिए, बताइए। तो मृदा निर्माण की जो प्रक्रिया है वह अपक्षय के द्वारा मृदा निर्माण होता है। तो अपक्षय मृदा निर्माण की एक महत्वपूर्ण प्रक्रिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनाच्छादन क्या है? तो व्हाट इज डिनोडेशन क्या है? तो इसका उत्तर होगा कि विभिन्न बहिर्जनिक भू आकृतिक प्रक्रिया जैसे अपक्षय, वृत्तक्षरण, संचलन, अपरदन, परिवहन आदि के कारण धरातल की चट्टानों का ऊपरी आवरण हट जाता है। जो धरातल के ऊपर जो आवरण जमा होता है वो हट जाता है। तो किसके द्वारा? अपक्षय के द्वारा हो जाता है, अपरदन के कटाव के कारण या परिवहन एक जगह से दूसरी जगह जाने पर हो जाता है। इसे ही अनाच्छादन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भू आकृतिक प्रक्रिया को नियंत्रित करने वाले दो प्रमुख कारक कौन-कौन से हैं? What are the two major factor controlling the geomorphic process?
तो इसका उत्तर होगा तापमान व वर्षण। कौन सा? तापमान, टेम्परेचर एंड वर्षण ही भू आकृतिक प्रक्रियाओं को नियंत्रित करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वृत्त संचलन के लिए कौन सी शक्ति सहायक होती है? तो गुरुत्वाकर्षण शक्ति वृत्त संचलन के में सहायक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निक्षेपण क्या है या किसे कहते हैं? What is deposition? निक्षेपण अपरदन का परिणाम होता है। जब ढाल में कमी आ जाती है तो निक्षेपण शुरू हो जाता है। अपरदित पदार्थों के निचले स्थानों पर जमा होने की प्रक्रिया को क्या बोलते हैं? निक्षेपण कहते हैं, कहलाती है। अपरदित मतलब कटा होता है जो पदार्थ और वो एक स्थान पर जाकर जम जाते हैं तो उस प्रक्रिया को निक्षेपण कहते हैं। जिसको इंग्लिश में देखना है वो इसे देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अपक्षय किसे कहते हैं? What is weathering? अपक्षय किसे कहते हैं? आप इस अपक्षय से आप क्या समझते हैं? तो अपक्षय उस यांत्रिक, रासायनिक तथा जैविक प्रक्रिया को कहते हैं जिसके कारण शैलें एक ही स्थान पर टूटती फूटती हैं या अपघटित होती हैं, उसे क्या कहते हैं? अपक्षय कहते हैं। यानी शैलों का टूटना फूटना बिखरना अपक्षय कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रासायनिक अपक्षय क्या है? What is chemical weathering? तो रासायनिक अपक्षय को एक उदाहरण के माध्यम से समझा जा सकता है। जैसे नमक की एक डली को नमी वाले स्थान पर रखने की वजह से वह गलकर ख़त्म हो सक जाती है। लोहे को खुले और नमी वाले स्थान, आर्द्र स्थान पर रखने से उसमें जंग लग जाती है और धीरे धीरे वह नष्ट होकर मिट्टी में मिल जाती है। नमक का गलना और लोहे में जंग लगना, ये रासायनिक क्रियाएं हैं। यही प्रक्रिया चट्टानों के साथ भी होती है, तो इसे ही क्या कहते हैं? रासायनिक अपक्षय कहते हैं। समझ में आ गए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अपक्षय प्रक्रिया का क्या महत्व है? What is the importance of weathering process? तो चट्टानें छोटे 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 टुकड़ों में बटकर मृदा निर्माण में सहायक होती है। चट्टानें हैं वो टूटती हैं और उन छोटे छोटे टुकड़ों में हो जाती है और उससे मृदा का निर्माण होता है। अपक्षय चट्टानों में मूल्यवान खनिजों जैसे लोहा, मैंगनीज, तांबा आदि के संकीर्ण में सहायक है, क्योंकि अपक्षय के कारण अन्य पदार्थों का निश्चालन हो जाता है और वे स्थानांतरित हो जाते हैं एवं खनिज एवं खनिज एक जगह इकट्ठे हो जाते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि वृत्त संचलन क्या है या इससे आप क्या समझते हैं? What is mass movement? तो शैलों का मलबा छोटे या बड़े रूप में गुरुत्वाकर्षण बल के कारण ढाल के सहारे मंद मतलब धीमे या तीव्र गति से स्थानांतरित होता है, तो इसे वृत्त संचलन कहते हैं। अगला प्रश्न है आपका कि अपरदन की प्रक्रिया से आप क्या समझते हैं, क्या तात्पर्य है? What is meant by the process of erosion? तो प्रभावित जल, भूम जल, हिमानी यानी बहता हुआ जल, भूमिगत जल, हिमानी बर्फ, वायु, लहरों एवं धाराओं द्वारा शैलों को काटना, खुरचना और उससे प्राप्त मलबे या अवसाद को एक जगह से दूसरी जगह ले जाना अपरदन कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि तल संतुलन किसे कहते हैं? What is called gradation? या तल संतुलन से आप क्या समझते हैं? तो प्रकृति ने धरातल पर कहीं ऊंचे पहाड़ बनाए हैं, कहीं पर गहरी घाटियां बनाई हैं। तो अपरदन के विभिन्न कारकों के माध्यम से उच्चावच के मध्य इस अंतर को कम करने को तल संतुलन कहा जाता है। जो ये असमानता है, कहीं ऊंचे हैं, कहीं नीचे हैं, कहीं घाटियां हैं, कहीं गड्ढे हैं, तो उसको जो संतुलित करना है उसी को तल संतुलन कहते हैं। आशा है ये क्वेश्चन आपको परीक्षा में अच्छे अंक दिलाने में महत्वपूर्ण सिद्ध होंगे। Thank you for watching my video. Have a nice day.